हेलो फ्रेंड्स, तो अब हम नेक्स्ट कमेंट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पैंतालीस मार्क्स हैं, कॉलेज पूछ रहे हैं कि उनको अलॉट होगा या नहीं होगा। तो अगर आपकी परसेंटाइल, आपकी कैटेगरी अगर जनरल है और आपकी परसेंटाइल पैंतीस से अबव है तो आपको एडमिशन मिलेगा। और अगर आपकी परसेंटाइल यानी कि अगर आप किसी और कैटेगरी से बिलोंग करते हैं लाइक कोई रिजर्व कैटेगरी, और आपकी परसेंटाइल थर्टी से अबव है तो आपको एडमिशन मिलेगा प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर। वरना अगर आपकी परसेंटाइल इससे डिक्रीज़ है यानी कि इससे कम है तो आपको किसी भी प्राइवेट कॉलेज में भी एडमिशन नहीं मिलेगा हरियाणा के अंदर। नेक्स्ट वन is विकास, जिनके सत्तावन मार्क्स हैं, वो पूछ रहे हैं कि उनको प्राइवेट कॉलेज के लिए counselling में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा या डायरेक्ट एडमिशन। आपको counselling में पार्टिसिपेट करना होगा, counselling में ही आपको कॉलेज अलॉट होगा। प्राइवेट कॉलेज भी counselling के थ्रू अलॉट होता है, फिर आपको फीस सबमिट करवानी होती है। सारा का सारा प्रोसीजर जो है वो PGI rohtak के थ्रू होता है। आप डायरेक्ट किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकते हैं। Next one is seventy four marks from O B C category. तो गवर्नमेंट कॉलेज में आपको एडमिशन नहीं मिल सकता। सेमी गवर्नमेंट के लिए ट्राई कर सकते हो, दो तीन परसेंट चांसेस है, वरना आपको किसी प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना होगा। Next one is ninety two marks from E W S category. Semi government के थोड़े बहुत chances like forty percent chances, otherwise you have to get any private college for you. तो प्राइवेट कॉलेज आप चूज़ कर सकते हो। मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखे हैं जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस जो हैं वो PGI rohtak के अंडर आते हैं, वो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हैं। आप वहां से वीडियो देखकर सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन सा प्राइवेट कॉलेज पसंद है। नेक्स्ट बात करें सत्तावन मार्क्स हैं, तो सत्तावन मार्क्स हैं, आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। अपने लिए आपको प्राइवेट कॉलेज चूज़ करना होगा। आप भी लिस्ट में से सेलेक्ट कर लो। प्राइवेट कॉलेज चूज़ करने के बाद counselling में फिल करने से पहले ज़रूर कॉलेज को विजिट करना, अपने आप देखना, अगर कॉलेज पसंद आए तभी एडमिशन लेना। एडमिशन लेने के बाद कॉलेज चेंज नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे पछताते हैं, फंस जाते हैं गलत कॉलेज में एडमिशन लेकर, तो ज़रूर विजिट कर लेना एक बार। नेक्स्ट वन is Jaideep, जिनके पचानवे मार्क्स है, बी सी ए कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, पैरामेडिकल कोर्स के लिए गवर्नमेंट कॉलेज पूछ रहे हैं। गवर्नमेंट कॉलेज डी डी यू करनाल में एडमिशन होने के एक दो परसेंट चांसेस है, अदरवाइज आप ट्राई करो कि आपको सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। उसके चांसेस हैं कि सेवेंटी टू एटी परसेंट आपको सेमी गवर्नमेंट में पैरामेडिकल लाइक महाराजा अग्रसेन अग्रोहा जो कॉलेज है वो काफ़ी अच्छा है, सेमी गवर्नमेंट कॉलेज है, वहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हो, आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो वहाँ के लिए आप ट्राई करो, महाराजा अग्रसेन अग्रोहा में पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए आप अप्लाई करो, वहाँ अच्छा कॉलेज है, वहाँ एडमिशन मिल सकता है। Next seventy one marks B C A category, government college मिलना पॉसिबल नहीं है, प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना होगा।
तो अपने लिए कोई भी प्राइवेट कॉलेज एडमी एडमिशन के लिए सिलेक्ट कर लो। नेक्स्ट वन is एक सौ बारह नंबर है B C B category, government college मिलने के चांसेस हैं। सफ़ीदो जो है वो लास्ट, मतलब सफ़ीदो और करनाल कॉलेज जो है वो आपको मिल सकता है लास्ट की काउंसलिंग तक, लाइक थर्ड और फोर्थ काउंसलिंग में मिल सकता है, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड की जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा हाई जाने वाली है। बट स्टिल आप फर्स्ट और सेकंड में ट्राई कर सकते हो, but most probably third counselling में आपको सफ़ीदो या फिर करनाल कॉलेज मिल सकता है। अदरवाइज आप फिर सेमी गवर्नमेंट के लिए ट्राई कर सकते हो। एंड सेमी गवर्नमेंट कॉलेज का नेम है Maharaja Agrasen Agroha. Next one is Rachna. Rachna आपको सेमी गवर्नमेंट जो कॉलेज है वो है महाराजा अग्रसेन अग्रोहा। एक ही कॉलेज आपका मेनली सेमी गवर्नमेंट है और वो बहुत अच्छा कॉलेज है। अगर आपको वहाँ एडमिशन मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, महाराजा अग्रसेन अग्रोहा। नेक्स्ट is Gautam, उनके पचपन मार्क्स है सी ई टी में। Admission, can I get admission in college in B S C nursing? I am not resident of Haryana. आपको एडमिशन मिल सकता है, मैनेजमेंट की सीट्स आपको मिलेंगी प्राइवेट कॉलेज के अंदर। आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज को सिलेक्ट करके उन कॉलेज वालों से डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपको पूरा का पूरा प्रोसीजर अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे। किसी भी प्राइवेट कॉलेज को सिलेक्ट कर लो, उसको विजिट कर लो, पूरे terms and conditions, rules and regulations वो आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे। Next is seventy one from E W S.
जी तो seventy one marks E W S category, आपको गवर्नमेंट कॉलेज तो मिल नहीं सकता, आपको किसी प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना होगा। नेक्स्ट सिक्सटी सेवन मार्क्स हैं, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। बी पी टी के लिए आपको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल सकता है, आपको किसी प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना होगा, तो अपने लिए कोई भी प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कर लो। नेक्स्ट है सेवेंटी नाइन मार्क्स हैं, बी सी ए कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज आपको नहीं मिल सकता है क्योंकि मार्क्स बच्चों के काफ़ी ज़्यादा हाई आए हैं और कट ऑफ हाई जाने वाली है, तो आप अपने लिए कोई भी प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हो। सेमी गवर्नमेंट कॉलेज का नाम है महाराजा अग्रसेन अग्रोहा में है ये कॉलेज, हिसार के अंदर आता है, हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर, और काफ़ी ज़्यादा अच्छा कॉलेज है ये। Next is ninety eight general category, आपको सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस है, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा। अगर सेमी गवर्नमेंट मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है, और अगर नहीं मिलता है तो फिर आपको प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना होगा। Next is Kailash institute Panchkula कैसा है? मैं आप लोगों को बार बार बता रही हूँ कि मैं किसी एक पर्टिकुलर कॉलेज के बारे में ज़्यादा नहीं जानती हूँ, तो मैं कोई भी फेक न्यूज़ आप लोगों को नहीं देना चाहूँगी। बट आप लोग खुद उस कॉलेज में जाके उस कॉलेज को विज़िट करो और देखो कि कॉलेज कैसा है, वहाँ का स्टाफ कैसा है, एक्सपीरियंस्ड है, कितने सालों से कॉलेज चल रहा है, हर बैच में कितने स्टूडेंट्स हैं, पिछले साल का result क्या था कॉलेज का, कितनी री आती है हर साल उस कॉलेज में।
प्लस एनवायरनमेंट कैसा है, फैसिलिटीज़ कैसी हैं, हॉस्टल कैसा है, सारा का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, लैब्स कैसी हैं, लैब्स में सामान कितना है। तो हर एक चीज़ को विज़िट करके खुद देखोगे सामान, मतलब कि कॉलेज आपके लिए अच्छा है या फिर नहीं, आप वहाँ पर रह पाओगे या फिर नहीं, तो खुद आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं आपको नहीं बता सकती, मैंने आपको चीज़ें बता दी है कि अगर आप कॉलेज को विज़िट करोगे तो ये ये चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है एक सौ एक नंबर है, सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या जनरल कैटेगरी? हाँ जी, चांसेस हैं कि आपको सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए महाराजा अग्रसेन अग्रोहा। और अगर नहीं मिलता है तो वैसे फिफ्टी सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं कि आपको Maharaja Agrasen Agroha semi government college मिल जाएगा। अच्छा स्कोर है, लास्ट में आते आते हो भी सकता है कि आपको सफ़ीदो कॉलेज तक मिल जाए, सफ़ीदो कॉलेज ऑफ नर्सिंग, तो आप उसके लिए भी ट्राई कर सकते हो। बट let's see क्या होता है, कट ऑफ फर्स्ट counselling में कितनी ज़्यादा हाई जाती है उसके अकॉर्डिंग देखते हैं। सिक्सटी सेवन मार्क्स है जनरल कैटेगरी, अगर आपकी परसेंटाइल थर्टी फाइव परसेंटाइल से अबव है तो आपका एडमिशन किसी भी प्राइवेट कॉलेज में हो सकता है, वरना गवर्नमेंट या फिर सेमी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन आपका नहीं हो सकता है। Next one is fifty five marks है, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा क्या? जनरल कैटेगरी अगर आपकी परसेंटाइल थर्टी फाइव परसेंटाइल से ज़्यादा है तो आपको प्राइवेट कॉलेज कोई भी मिल जाएगा। जितने भी लिस्ट मैंने अपलोड की है उसमें से कोई भी कॉलेज आपको मिल सकता है, वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो, बट आपकी परसेंटाइल थर्टी फाइव परसेंटाइल से अबव होनी चाहिए। Ninety seven general girl B S C nursing में गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, नहीं मिल सकता, बहुत कम चांसेस हैं। लास्ट counselling में सफ़ीदो कॉलेज मतलब मोप अप राउंड तक सफ़ीदो कॉलेज की कट ऑफ एक आधी बार ऐसी चली जाती है, वरना आपको नहीं मिलेगा। आप Maharaja Agrasen Agroha semi government college के लिए ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज फिर आपको प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना होगा। Next one is seventy seven marks है सी ई टी में, क्या मुझे महाराजा अग्रसेन अग्रोहा मिल सकता है? आपकी कैटेगरी आपने नहीं बताई है तो मैं आपका आंसर नहीं दे पाऊँगी, वरना आपको इस स्कोर पे किसी भी कैटेगरी पे महाराजा अग्रसेन अग्रोहा में एडमिशन होना पॉसिबल नहीं है, आपको कोई प्राइवेट कॉलेज ही अपने लिए सेलेक्ट करना होगा। सेवेंटी सिक्स मार्क्स से प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा आपको। जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, आपकी परसेंटाइल थर्टी फाइव परसेंटाइल से ज़्यादा होगी तो आपको कोई भी प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। जितनी भी जो भी लिस्ट मैंने अपलोड किया उसमें से कोई भी कॉलेज आप अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हो। Next one is eighty five S C category से बिलोंग करते हैं, बी पी टी कोर्स आपको मिल सकता है, बट सेमी गवर्नमेंट में मिलना मुश्किल है, गवर्नमेंट में तो मिलेगा ही नहीं, वरना आपको फिर सेमी गवर्नमेंट में मिल जाता है तो अच्छी बात है, वरना चांसेस तो कम है सेमी गवर्नमेंट गवर्नमेंट मिलने के। तो आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है, वहाँ पे आप इजीली ले सकते हो। नेक्स्ट वन is एक सौ बारह number E W S category P G I M S Rohtak, वहाँ पे आपको एडमिशन मिल सकता है, आप ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट counselling में मुश्किल है, सेकंड थर्ड में अगर नहीं मिलता है तो फिर आप डी डी यू करनाल या फिर सफ़ीदो कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हो, वो कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे। पीजीआई की कट ऑफ थोड़ी हाई जाने वाली है, जनरल की एक सौ पच्चीस प्लस जाने वाली है I think.
तो इसलिए आपका PGI rohtak में admission होना मुश्किल है। आप किसी और गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो या फिर आप semi government college like Maharaja Agrasen Agroha के लिए ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट वन is एक सौ बारह number E W S category, आपके बारे में I think हमने बात कर ली है Aarti. Next one is S C category है, एक सौ दो नंबर है, PGI rohtak मुश्किल है मिलना। डी डी यू करनाल के लिए ट्राई कर लेना, वो मिल सकता है, या फिर सफीदो। अगर ये दोनों भी नहीं मिलते हैं तो फिर Maharaja Agrasen semi government college है, बहुत अच्छा है, वो मिल जाए तो वो भी बेस्ट है। Next one is ma'am please बताइए कि हम एक सौ दस मार्क्स में बी सी ए कैटेगरी में गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या Bsc Nursing के लिए? हाँ जी, सफीदो कॉलेज आपको ईजिली मिल जाएगा। डी डी यू करनाल और पीजीआई के लिए ट्राई करते रहना, मे बी लास्ट counselling में मिल जाए, वरना सफीदो तो मिल ही सकता है सेकंड और थर्ड counselling में। अगर नहीं मिलता है तो फिर आप सेमी गवर्नमेंट कॉलेज महाराजा अग्रसेन में एडमिशन लेना, काफ़ी अच्छा कॉलेज है। नेक्स्ट वन is Bharti, एक सौ छः मार्क्स हैं, PGI rohtak में एडमिशन चाहते हो आप, बट आपके जो मार्क्स हैं वो कम है क्योंकि पीजीआई की जो कट ऑफ है वो हाई जाने वाली है। आप डी डी यू करनाल या सफीदो के लिए ट्राई कर सकते हो, अगर उसमें भी आपका एडमिशन ना हो तो फिर आप सेमी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए ट्राई कर लेना। Next one is ninety one marks हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज या फिर सेमी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हो। प्राइवेट पक्का मिल जाएगा, सेमी गवर्नमेंट के लिए ट्राई कर सकते हो। Next is ninety three marks S C category है, पीजीआई में admission post BSc nursing, post BSc nursing में इस कोर्स इस रैंक पे एडमिशन मिलना मुश्किल है, वो भी PGI rohtak में, तो प्राइवेट कॉलेज में देख लो आप। Next is seventy six general category है, प्राइवेट कॉलेज कोई भी मिल सकता है आपको, जिस भी कॉलेज को सेलेक्ट करोगे वही प्राइवेट कॉलेज आपको मिल जाएगा। लास्ट वन is एक सौ ग्यारह number E W S category, P G I के लिए ट्राई कर लेना, चांसेस है मिल जाए, वरना डी डी यू करनाल या फिर सफीदो में एडमिशन ले लेना। So thank you guys for watching my video and don't forget to like, comment, share and subscribe Nursing Education.